नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। नजर डालते हैं उत्तराखंड की खबरों पर। उत्तराखंड बीजेपी द्वारा मिशन 2022 की तैयारी शुरू कर दी गई है, जिसको लेकर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बंशीधर भगत, प्रदेश प्रभारी दुष्यंत गौतम उत्तराखंड की 70 विधानसभाओं का विधानसभा वार दौरा कर, जिसकी शुरुआत मसूरी विधानसभा क्षेत्र से 24 दिसंबर से होगी। वहीं मसूरी बीजेपी मंडल अध्यक्ष मोहन पेटवाल का कहना है कि प्रदेश में वर्ष 2017 में हुए विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने 70 में से सत्तावन सीटें जीतकर प्रचंड बहुमत हासिल किया था। अब पार्टी के सामने वर्ष 2022 में होने वाले चुनाव में भी ऐसा ही प्रदर्शन दोहराने की चुनौती होगी और इसके लिए पार्टी कोई कसर छोड़ने के मूड में नजर नहीं आ रही है। उत्तराखंड में कोरोना संक्रमित मामलों ने एक बार फिर से रफ्तार पकड़ ली है। बीते 24 घंटे में 611 नए संक्रमित मरीज मिले हैं। वहीं 13 संक्रमित मरीजों की मौत भी हो गई है। कुल संक्रमितों की संख्या सत्तासी हजार के पार हो गई है। 5,517 सक्रिय मरीजों का इलाज भी चल रहा है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार 16,350 सैंपलों की जांच रिपोर्ट नेगेटिव आई है। वहीं देहरादून जिले में सबसे अधिक दो सौ सैंतीस संक्रमित मरीज मिले हैं। अल्मोड़ा में 50, बागेश्वर में 6, चमोली में 34, चंपावत में 18, हरिद्वार में 35, नैनीताल में 101, पौड़ी गढ़वाल में 15, पिथौरागढ़ में 19, रुद्रप्रयाग में 2, टिहरी गढ़वाल में 22 और ऊधम सिंह नगर में 30, उत्तरकाशी में 40 मरीज मिले हैं। लगातार कोरोना मरीजों का जो आंकड़ा है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। Rishikesh में बाईपास पर मनसा देवी फाटक के समीप एक कार अनियंत्रित होकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई है। कार मम चालक समेत 5 युवक सवार थे। स्थानीय लोगों और कोतवाली पुलिस की मदद से घायलों को एम्स पहुंचा दिया गया है, जहां 2 युवकों को चिकित्सकों ने मृत घोषित कर दिया है। एक घायल का राजकीय चिकित्सालय और 2 घायल युवकों का एम्स में उपचार भी चल रहा है। कोतवाली प्रभारी निरीक्षक रितेश साहा ने बताया कि ये 5 युवक दोस्त थे। शादी का जश्न मनाने के लिए ये सभी रुड़की से Rishikesh आए हुए थे। Rishikesh में जश्न मनाने के बाद वे कार से अपने घर रुड़की की ओर रवाना हो गए थे, तभी ये बड़ा हादसा हो गया। Uttarakhand HighCourt ने जिला जज देहरादून प्रशांत जोशी को तत्काल प्रभाव से सस्पेंड कर दिया है। जिला जज प्रशांत जोशी 21 और 22 दिसंबर को Masoori court सरकारी वाहन से ना जाकर के के सोनी नामक व्यक्ति की निजी ऑडी कार से गए थे। सोनी के विरुद्ध कुछ दिनों पहले ही राजपुर थाने में गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज हुआ था। के के सोनी की ओर से एफआईआर निरस्त करने के लिए हाईकोर्ट में रिट दाखिल कर दी गई है। उक्त निजी कार मसूरी स्थित सरकारी कोर्ट परिसर के बाहर खड़ी भी दिखी थी। देहरादून में क्रिसमस और न्यू ईयर सेलिब्रेशन पर रोक लगा दी गई है। देहरादून प्रशासन ने क्रिसमस और नए साल पर सभी होटलों और रेस्टोरेंट, सार्वजनिक स्थलों पर पब्लिक गैदरिंग, सामूहिक पार्टी और सेलिब्रेशन प्रोग्राम पर बैन लगा दिया है। इसके उल्लंघन पर mahamari act के तहत मुकदमा दर्ज करने के आदेश भी दे दिए गए हैं। ये खबर होटल, बार, रेस्टोरेंट संचालकों को बड़ा झटका देगी, क्योंकि नए साल को लेकर देहरादून के होटल और बार संचालक बेहद उत्साहित थे। देहरादून जिला प्रशासन ने इस फैसले के बाद लोगों को देहरादून का रुख ना करने की बजाय प्रदेश के ही अन्य जिलों का रुख कर सकते हैं या फिर अन्य प्रदेशों की ओर भी वो जा सकते हैं। फिलहाल उत्तराखंड में सिर्फ इतना ही। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।